Yami Gautam, Sunny Kaushal, Sharad Kelkar starrer movie Chor Nikal Ke Bhaga Netflix पर रिलीज हो चुकी है, बट इसकी 0% हाइप है ऑडियंस के बीच में। कुछ बंदों को तो ये भी नहीं पता कि इस नाम की कोई मूवी भी रिलीज़ हो रही है, बट मूवी ओवरऑल काफ़ी अच्छी है। मेरे को इस मूवी को OTT पर रिलीज़ करने का आइडिया अच्छा लगा, क्योंकि पेंडेमिक के बाद से ही लोगों के मन में परसेप्शन बन चुका है कि वो कैसी मूवीज़ को OTT पे देखना चाहते हैं और कैसी को थिएटर्स में, और ये मूवी परफेक्ट एग्जाम्पल है उन मूवीज़ का जो OTT पर रिलीज़ होनी चाहिए। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इस मूवी में Sunny कौशल और Yami गौतम का कैरेक्टर एक कपल होते हैं जो कि एक डायमंड हाइस्ट को प्लान करते हैं, जो वो एक ऑनगोइंग प्लेन में करने वाले थे। अब ये हाइस्ट प्लान करने के उनके कुछ अपने रीजंस थे जो कि तुम मूवी में देखना। बट स्टोरी में ट्विस्ट जब आता है जब वो दोनों जिस प्लेन में हाइस्ट करने वाले होते हैं वो प्लेन हाईजैक हो जाता है। अब प्लेन हाईजैक क्यों हुआ और उन दोनों के साथ क्या हुआ, वो दोनों इस हाइस्ट को पुल ऑफ कर पाए या नहीं, वो सब तो तुम मूवी में देखना, काफ़ी मज़ा आएगा। इंडिया में बहुत कम प्रोजेक्ट हाइस्ट के टॉपिक पे बनती है। मेरे को प्लेयर्स और हैप्पी न्यू ईयर के अलावा कोई और याद भी नहीं आ रही अभी तो। और ये दोनों ही मूवी हाइस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी एवरेज थी। Chor Nikal Ke Bhaga इस हाइस्ट जॉनरा को इंडिया में दोबारा रिवाइव तो कर सकता है, क्योंकि एक्चुअली में मूवी काफ़ी बढ़िया है हाइस्ट पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से। मूवी में काफ़ी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स है और सभी ट्विस्ट एंड टर्न्स को आगे जाके एक्सप्लेन भी किया गया है, जिनमें से कुछ एक्सप्लेनेशन काफ़ी बढ़िया थी, कुछ ठीक ठाक ही थी। मूवी पूरी तरीके से आपको थ्रिल कर देगी, आपको एज ऑफ the seat पर ले आएगी। आप थोड़ी थोड़ी देर में सोचोगे कि अब इससे आगे क्या होने वाला है। परफॉर्मेंसेस भी काफ़ी बढ़िया थी इस मूवी की। Yami गौतम काफ़ी अंडररेटेड एक्ट्रेस हैं, उनकी एक्टिंग मेरे को काफ़ी बढ़िया लगती है, चाहे वो काबिल मूवी में हो या उरी या अभी जो हाल ही में आई थी लॉस्ट मूवी। इनकी परफॉर्मेंस काफ़ी शाइन करती है हर मूवीज़ में। वहीं Sunny कौशल ने भी काफ़ी बढ़िया काम किया है, किसी किसी सीन को तो उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से एलिवेट भी किया है, और Sharad केलकर से आप जो उम्मीद करते हैं उन्होंने उससे भी काफ़ी अच्छा डिलीवर किया है। लेकिन मूवी को अगर तुम थोड़ा डीप सोचोगे तो मूवी में कुछ प्लॉट होल्स है जिसे तुम इग्नोर भी कर सकते हो, क्योंकि मूवी वैसे ओवरऑल एंटरटेनिंग है। ओवरऑल पॉजिटिव और नेगेटिव्स की बात करें तो मूवी की स्टोरी काफ़ी बढ़िया है, मूवी एक थ्रिल एक्सपीरियंस देती है, परफॉर्मेंसेस भी काफ़ी अच्छी है इस मूवी की। हाइस्ट को और हाईजैक दोनों सिचुएशन को काफ़ी अच्छे तरीके से दिखाया गया और एक्सप्लेन भी किया गया है। वहीं नेगेटिव की बात करें तो थोड़ा सोचने जाओगे तो प्लॉट होल्स हैं। Yami गौतम, Sunny कौशल और Sharad केलकर को छोड़ के जो बाकी साइड कैरेक्टर्स दिखाए हैं उनकी परफॉर्मेंसेस उतनी अच्छी भी नहीं है, एवरेज कह सकते हो तुम उसको। ये मूवी पूरी तरीके से आपका टाइम वैसे डिजर्व तो करती है, आप इसको देखकर एंजॉय जरूर करोगे। बाकी तुम लोगों ने ये मूवी देख लिया तो तुम्हें ये कैसी लगी कमेंट्स में बता सकते हो। साथ में बता भी सकते हो कि मैं किस शो ये मूवी का रिव्यू लाऊं आगे आने वाले समय में, और मेरी ये वाली वीडियो भी देख सकते हो जिसमें मैंने the last of us के बारे में बात करी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस।